धन्य ऐसी माताईं में जो अपनी कोक से ऐसे बालकों को जनम देती हैं, जो देश की रक्षा के लिए जाते हैं, फौजी बनते हैं, धन्य ऐसी पत्नियों को जो ऐसे पतियों का चुनाव करती हैं, जो फौजी बनते हैं, हम तो यहां आनंद के साथ बैठे रहते हैं, कथा भा के उन आनंदों में मस तो होते हैं लेकिन वो अपने घर से अपने बेटे को अपने पती को वहाँ भेशती हैं जिससे हम लोग सुख और चैन से सो सकें मैं ये इसलिए बोल रही हूँ कभी कभी मुझे कई लोग ऐसी बाते करते न कि उनको तो अच्छा वो बॉनस मिलता है उनको तो अच्छी फैसलेटीज मिलती हैं लेकिन सुख से जादा व्यक्ति की प्राणों की कीमत होती है न कोई व्यक्ति अपने परिवार से अलग हो लेकिन परिवार के बीच में वो अपने माता पिता अपनी पतनी उन सब के बीच में अपने बच्छों को खिला सके लेकिन आप बताईए उन्हें पूरा पूरा साल चार चार साल हो जाती हैं एक एक साल हो जाती हैं कभी कभी त्योहारों पे भी नहीं आ पाते प्रेम भी न निकल जाता है उनका, हमें गर्व करना चाहिए उनको, उनके परिवारों को सम्मान करना चाहिए कि इतना बड़ा त्याग किया, विचारों को तो पता भी नहीं, ये उमीद भी होती है कि हे भगवान हमारा बेटे को कुशल हो, कुशल हो, कई-कई जगे ऐसे होते हैं जब फो कि यहां नहीं जाना, ऐसे अपरचित लोगों से नहीं मिलना, यहां स्ट्रीडी कॉल नहीं कर सकते तुम, कहीं हमारी कोई बात तो नहीं, तो उन पर बड़ी शिस मज़र रखी जाती है, जो ज़्यादा ऐसे ही जगह पर कारी कर रहे होते हैं, या तैनात होते हैं, तो एक बड़ा सुंदर सा हो था कि एक आर्मी वाला एक फोजी भाई प्रते दिन बैंक के एटीम में जाता था, और सो रुपे निकालता था प्रते दिन, और चला जाता था, प्रते दिन का काम था सो रुपे डालना और सो रुपे निकालना, एक दिन निकालता था सो रुपे और उसी सो रुपे को डाल देता था एक दिन निकालता था सो रुपे और उसी सो रुपे को दूसरे दिन डाल देना यह उसका डेली का कारे था जो ATM का गाड था वो भी देखके परिशानी यह क्या करता है सो रुपे निकालता है दिन 100 रुपे डाल देता आशपास की लोग भी यह देखते थे कि भाईय हर दिन आता है 100 रुपे डिकालता है और अगले दिन 100 रुपे डाल देता एक दिन वहाँ के लोगों ने पूछा कि भाई एक बात बता है एक ही साथ पैसे निकालो ना क्या प्रते दिन आना और क्या प्रते दिन डालना यह हमें समझ नहीं आया प्रते दिन सौर पे निकालते हो प्रते दिन सौर पे डालते हो यह क्या मतलब यह तो निकालो ही मत और निकाल रहे हो तो पूरा निकालो कि डालने की जुरूती ना पड़े तो रो पड़ा उसने का कि यहां से मैं मेरी पत्नी को मैं call नहीं कर सकता मेरे घर वालों को बता नहीं सकता लेकिन जो bank का account है न वो मेरी पत्नी के उससे जुड़ा हुआ है मैं यहां से निकालता हूँ तो उसके पास message जाता है मैं यहां डाल देता हूँ तो उसके पास मैसेज जाता, उससे उन्हें फिक्र खतम हो जाते कि मैं जीवित हूँ उन भावनाओं को देखें, जिनको ये तक पता नहीं होता कि हमारा बालक ठीक है कि नहीं है हम उनके भीतर के उस सुख को नहीं, उस दुख को नहीं पहचानते हमें बस उनका जो बाहर की थोड़ी बहुत सुख सुविदाय उनको मिल रही होती है उन पर बड़ा, कई लोग ऐसी टीकट इपड़ियां करते हैं कि आप आर्मी वालों को इतना वो करते हैं अरे गर्व करना चाहिए, अबश्य करना चाहिए, मैं तो फक्र उर उनके परिवार पर होना चाहिए लेकिन कई बारे लोगों को मैंने सुना ऐसा बोलते हुए कि क्या हुआ, अरे उनको इतनी फैसलेटिज, क्या फैसलेटिज, आपको दे दी जाए और आपको तैनात कर दिया जाए, जो वहाँ तो एक अपने बच्चों को नहीं भेजेगा, कौन किसी अपने बालक को अपने से अलग करना चाहता है सुक तो वाकई अपने परिवार के साथ रहने में, लेकिन उनके त्याग को बारंबार प्रणाम, इस व्यास्पीट से भी मेरा उनको रिदै से प्रणाम झाल